मंत्री जी मेरा आपसे सवाल है कि आयुशमान कार्ड एक आम जनता के लिए बहुत बड़ी सुईदा है लेकिन देखने में आ रहा है कि इसका बोड़े बड़ा व्यापक पेमाने पर दूरुपयों गुब रहा है तो इस पर मॉनिटरिंग के लिए और कारवाई के लिए सरका के पास कोई प्लान है क्या देखिए आयशमान कार्ड का दुरुपयों यदि किसी अस्पताल में होता है तो उस पर समय समय पर करवाई भी होती है उनके बिल भी रुख जाते हैं तो उसके लिए पूरी ववस्ता है आयशमान जो विंग हमारे हाँ देखते हैं उसमें काभी बड़ा अमला है जो बिलों की प्रोसेसिंग से लेके और अस्पतालों के बिल के पेमेंट और यदि कोई शिकायत है तो उसकी जांच और फिर रिकवरी पैनल्टी देना और उनको ब्लैक लिस्ट करना यह सारा काम करने के लिए यहाँ पर एक तंत्र है जो बड़ी संख्या पर आई, करशी ऊड़ी नहीं है, उनके लिए क्या हो सकता है, तो उनके लिए तो एक क्योंकि आई शुमान कार्ड ने पड़े वर्ग को कवर किया हुआ है, तो यह योजना तो उन्हीं को लाब देने के लिए है, जो उस किटेगरी में आते हैं जो समाजिक सर्वे, और सर् प्रकार के जो वर्ग हैं, जो जिनको मदद की जरूत है और वो उस सर्वेक्षन सूची में नहीं है, उनको भी शामिल कर लिया है, और संख्या काफी बढ़ाने का प्रयास किया है, तो जितने ज्यादा से ज्यादा लोगों को इसमें कवर किया जा सकता है, मादन्ड के आधार पर उसको शामिल किया गया है.